हाई व्रीवन वीलकम बैक तो माइज जेन फ्रेंट्स आज हमें क्यूट सी बेबी बनाना सीखेंगे यह प्रॉख हमने सिक्स मन्त से वन यह बेबी के लिए बनाई है एद इसी वीडियो के लास्ट में टू इयर बेबी के लिए कैसी बनानी है वीडियो में पूरा बताया थे वीडियो को बिने skip क्यों देखेंगे फ्रेंट्स तो वीडियो को start करने से पहले अगर आप में चलब परना हैं और मेरी वीडियो को पहली बात देख रहें तो प्लीज सबसे पहले मेरे चैनल को subscribe करने साथ में जब लाइक करने उसको जरूर प्रेस करें ताकि मैं जब भी प्रेंट है एंड देखें बैग है बहुत ही बीटिफुल फ्रॉक है देखें योग देखें कितना खुबसूरत है तो हम साइज मेजर्मेंट लेंगे फ्रॉक का चेस्ट है 9 इंच 23 सेंटीमीटर एंड प्रॉक की टोटल लेंथ है 12 इंच 31 सेंटीमीटर प्रॉक की लेंथ आप प्रेकॉडिक ले सकते हैं इस प्रॉक को बनाने के लिए हमने वर्धमान 4 प्लाई बेबी शॉप्ट पूल का यूज किया है पिंक कलर है एंड हुक नंबर लिया है 3.0 mm तो चलिए फिर स्टाट कर तिस ब्यूटिफुल क्यूट सी प्रॉक को बनाना यह हमने 76 चेंट बना के कंप्लीट किया अब हम रहेंगे 1,2,3 त्री चेंट अब 1,2,3 चेंट इसकिप करना है फूर्थ वाली श्टिच है जो यह चौथी वाली चेंट है इसमें बनाएंगे वन डबल कोशिया अब हमारे 1,2 डबल कोशिया हैं नेस्ट इस्टिच दबल कोशिया इसे ही हमें हर एक स्टिच में वन वन डबल कोशिया बनाते हुए पूरा कंप्लीट करना है तो टोटल 76 डबल कोशिया बना के कंप्लीट किया थी चैंट योली साइड आएएंगे तो यह हमारा वन डबल कॉछेट है, नेश्टिच लेंगे, नेश्टिच डबल कॉछेट, वन चैने, तो हमारे यह वन रोह है, प्रक्राइएंगे, वन चैने, оco ONI कि इसकी पॉन इस्टिच नेश्ट में बनाएंगे ठोड़ना है नेश्ट वाली जो डबल इस उसे बनाना है इसकी पॉन इस्टिच नेश्ट डवल कुश रहा है smellsが 好 है mo all seek pencil कि इसकी पॉन इस्टिच नेश्ट डबल कोश रहा है सेम बनाते हुए रांड कम्पिलीट करेंगे जो देखें में बन चैन स्पेश कीरो बनाके कम्पिलीट की बन चैन अब यहां पर हमारे लाष्ट में one and two three श्टिच है डबल कॉश्ट की one two three one skip करेंगे अब लास्ट के जो two two stitch है इसे बनाएंगे तो वण डबर क्ष्या एंजल लाश्ट की यह 123 चैन है थार्ट चैन में हमें बनाना है यहां पर वन डबर क्ष्या तो लाश्ट में हमारे स्टार्टिंग में यहां पर टू डबर क्ष्या साथ में बनी हुए है और यहां पर यहां पर ध्यान में रखना है एंड यह हमारे वन चैनि स्पेस है टोटल 36 ध्यान देना है यहां यह तोटल करेंगे 1 चैनि स्पेस यहां तक हमारे 36 रहेंगे तो ध्यान रखना है 36 ही रहें, थोड़ा बहुत, यहां से अगर आपका कम या जादा है, तो adjust कर लें, 36, one chain space हमारी जालिया होनी चाहिए, 36, one, two, three, चल, third row start करेंगे, पराना, वर्क को turn किया, अब next stitch में आएंगे, double crochet, यह double crochet बनाई है हमने, one chain, one chain लेंगे, अब यह जो double crochet है, इसी में हमें work करना है, बनाएंगे, one double crochet, two double crochet, one chain, next double crochet है, इसमें बनाएंगे, बनाएंगे, one double crochet, and two double crochet, one chain, next double crochet है, यहाँ पर बनाएंगे, one double crochet, and two double crochet, same stitch में हमने, two two double crochet बनाएंगे, बीच में one chain लेते हुए, यह पर पूरा row complete करेंगे, तिके round complete किया, last में हमारी ध्यान देना है, यह last में हमारी two double crochet था साथ में, and इस साइड भी two double crochet है, यह ध्यान में देना है, यहाँ पर, तो one, two, three, third row complete, one, two, three, three chain, यह तो double crochet बनाएंगे, next stitch, next stitch double crochet, अब हमको लेना है, two chain, two chain, अब यह जो two double crochet बनाएंगे, इन दों के बीच में हमें, यह देखेंगे, इन दों के center में हमें बनाना है, double crochet, two chain, अब यह two double crochet हैं, इन ही के, यह जो space है, बेच में, यहाँ पर बनाना है, center में, one double crochet, two chain, one double crochet, यहाँ से, यह से, बनाते हैं हमें, last तक आना है, last में हमें, साथ में, two double crochet जरूर बनाना है, ध्यान देना है, यहाँ पर one and two double crochet बनाएंगे, यहाँ से, यहाँ से, हमने complete किया, इलकल perfect shape में हमारा, निक बनकर लेडी हो रहा है, round shape में, अब हमको, यहाँ से, हमने two double crochet लेते हुए, अब यहाँ से, हमें ऐसे लेते हो, join करना है, यह two double crochet है, अब हमें, यहाँ से join लेना है, यह three chain space है, यहाँ पर join लेंगे, यहाँ से, जोएं किया, one, two, three chain, यहीं इसी में work करना है, double crochet लेंगे, बर two loops से निकालेंगे, two double crochet लेंगे, one, two, और three chain है यह भी हमारा double crochet, three double crochet, यह निकाला हमने, one, two, three chain, same बनाएंगे, यहीं पर, one double crochet, two double crochet, and three double crochet, four loop, एक साथ लेंगे, one, two, three chain, अब यहाँ यह three chain space है, इसमें हमें लेना है, single crochet, one, two, three chain, यहाँ पर बनाएंगे, three double crochet, पठा में हाँ ही बनाना है, two loops से निकालना है, one, two, three, four loop, एक साथ, one, two, three chain, same, में बनाएंगे, one, two, three double crochet, seven loop एक साथ लेंगे, three chain, one, two, three, next, next three chain space है, single crochet, three chain, फिर यहाँ पर हमें, same, three double crochet, three chain, and two double crochet बनाना है, यहाँ पर, तो same हमें, repeat करते हैं, राउंड को complete करना है, तो देखी राउंड बनाते हैं, लाश्ट में आ गए, लाश्ट में भी यह देखिए, आप एक चाली है, three chain space की, three chain, यहाँ पर भी हमें, single crochet लेनी है, three chain, three chain लिया, जाइन करेंगे यहाँ से, slip stitch से, और हम शेटर में आएंगे, one, two, three one double crochet and two double crochet, three chain भी हमारा one double crochet है, यहाँ पर one, two, three double crochet, सभी लूप एक साथ लेंगे, one, two chain, same बनाएंगे, one, two, three double crochet, सभी लूप एक साथ लेंगे, two chain, अब यह single crochet है, यहाँ पर हमें लेना है double crochet, two chain, यहाँ पर आएंगे, यह देखिए, double crochet, यह three double crochet, two chain, three chain, two double crochet, यहाँ सेंटर में आएंगे, one double crochet, two, three, सभी लूप एक साथ लेंगे, two chain, same बनाएंगे, two chain, यहाँ पर लेना है, one double crochet, two chain, same बनाएंगे, three double crochet लेंगे, two, three, यहाँ पर हमें half double crochet की बनानी है, पफिश्टिश है, three double crochet हमने, four loop है, एक साथ लेंगे, one, two chain, same बनाएंगे, one, two, three, two chain, यह सेंब बनाते हूं, राउंड कम्प्लीट करना है, तेकर राउंड बनाके कम्प्लीट किया, two chain, यहाँ पर हमें जॉइन लेना, slip stitch से, center में आएंगे, slip stitch लेते हैं, यहाँ पर हमें center में आ गए, अब यहाँ से लेना हमें, one, two, three chain, यहाँ पर हमें same puff stitch ही बनानी ही है, three double crochet लेनी है, one, two, तो यह हमारा three chain भी count करेंगे, one, two, three double crochet, सभी लूप एक साथ लेंगे, देखिए, one chain से lock किया, two chain, same बनाएंगे, one double crochet, two, three, सभी लूप एक साथ लेंगे, two chain, अब यहाँ पर हमें single crochet लेनी है, one, two, three chain, same बनाएंगे यहाँ पर, one double crochet, two, three, सभी लूप एक साथ निकाल लेंगे, ति जो one chain से हम लॉप कर रहें तो इसको भी count करेंगे, तो one, two, three, one, two, three, सभी लूप एक साथ लेंगे, three chain, ति यह same continue बनाते हुए हमें, round अपना complete करना है पहले, ति देखे हमने अपना round complete किया, अब यहाँ पर two chain, यहाँ पर join लेंगे, यहाँ पर, slip stitch से, and center में आएंगे, center में आ लेंगे, यहाँ परफेक्ट round shape में हमारा योग बन कर ready हुआ है, अब यहाँ से, यहाँ तक, next से, यहाँ तक का चेश्ट का हमारा है, यह देखे, nine centimeter है, यह nine centimeter, तो आप same wool का use करेंगे, and hook number two point five mm लेंगे, तो आपका यही योग, zero से three month baby का size बन कर ready हो जाएगा, new one baby के लिए, यहाँ से, अब यह देखे, total हमारे यहाँ पर, यह जो हमने fan stitch बनाई है, puff stitch की जो group हैं हमारे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, and 18, total 18 group बने हुए हैं, देखे, three, three हमारे, यहाँ से हमें count करना है, यह जो center है, तो three is side है, three is side, तो यह हमारा back है, तो back में three is side से, three is side से marker लगाएंगे, यहाँ पर हमारे है six, देखे, one, two, three, four, five, and six में marker लगाया, इसके बाद हम यहाँ से count करेंगे, तो one, two, three, यह four में marker लगाएंगे, यहाँ पर one, two, three, skip करके four में लगाएंगे, तो यह हमारा sleeves का part है, यह back है, same side भी है, one, two, three, यह four में लगा हुआ है, sleeves है, and यह front है, front में हमारे है, one, यही से count करेंगे, one, two, three, four, five, and six, समझ में आ गया होगो कैसे बनाना है, marker लगाने है, बहुत easy है, अब हम अपनी nestro बनाना स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर लेना, one, two, three, four, five, five chain, five chain हमने, अब देखें, यहाँ पर यह जो हमारा space है, first, यहाँ पर हमें double crochet बनाएंगे, two chain, अब हमको यह जो single crochet यहाँ पर बनानी है, double crochet, two chain, अब यहाँ पर इस point में बनाएंगे, यह जो space है, यहाँ बनाएंगे, एक डबल कोश्या, देखिए, वन डबल कोश्या यहाँ पर बनाया, टूचैन, अब यह जो सेंटर है, यहाँ पर बनाएंगे, वन डबल कोश्या, टूचैन, सेम हमें बनाना है, इस पॉइंट में भी बनाएंगे, यहाँ पर बनाएंगे, वन डबल कोश्या, टूचैन, यहाँ पर बनाएंगे, वन डबल कोश्या, टूचैन, अब यहाँ यहाँ पर बनाएंगे, वन डबल कोश्या, टूचैन, अब यहाँ पर, यहाँ पर लगाएंगे, वन डबल कोश्या बनाया हमें, यह देखिए, तो हम कि वान टू एंड वान टू है कि टू चैन लेंगे है कि टू चैन लिया अब हमें स्लीप्स जॉइन करना है यह सिधे यहां पर नेश्ट मार करते आएंगे कि यह डबल को शिवाएं तो यह हमारी स्लीप्स है टू चैन अब जईके इस पॉइंट में आएंगे डबल को शिया लेते हुए कि टू चैन सिंगर कोशिय के पास आएंगे कि टू चैन कि यहां पर भी आएंगे यह इस पैस है यहां पर आएंगे सेंब नाना है जैसे भी बनाया हमने टूचैन यहाँ पर आएंगे तो हमको टोटल यहाँ तक बना के पहले हमें complete करना है same जैसे हमने यह space बना है यहाँ पर टूचैन के यहाँ पर भी है पूरा continue बनाते हुए यहाँ तक complete करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 and 6 यह marker है यहाँ तक आएंगे बनाते हुए तो यह देखे marker तक आ गए हम टूचैन अब हमें next slips को जोइन करना है second slip जोइन करेंगे तो यहाँ पर इस marker तक आएंगे तो 1, 2, 3, skip करेंगे यह 4 में आएंगे तो यहाँ पर हमें double crochet बनानी है यह देखे जहाँ पर marker लगा है 2 chain यह हमारी second slip से भी जोइन हो गए 2 chain 2 chain 2 chain लिया हमने अब यहाँ पर आएंगे इस point में आएंगे सेम बनाएंगे 2 chain इस पर पूरा round complete करेंगे बनाते होए यह यहाँ पर हमने बनाया double crochet 2 chain लते होए single crochet को पर double crochet बनाएंगे 2 chain अब इस point में बनानी है double crochet 2 chain अब जो space है यह देखे space में बनाएंगे double crochet 2 chain फिर से this point में बनाएंगे double crochet 2 chain कि यहां पर बनाएंगे सिंगर कोश्या है यहां पर बनाएंगे तूचाएंग तूचाएंग तीस अब ध्यान देना है बिल्कुल भी निस नहीं करना है कोई भी स्पेस हमें क्योंकि इसी के आगे हमारा प्रेटर्ण बनेगा तूचाएंग तूचाएंग यहां पर सिंगर कोश्या है तूचाएंग इस पॉइंट में बनानी हमें एक डबर कोश्या अब यहां पर टूचाएंगे अब यहां भी हमने फाइप चैन बनाई थी हमारी डबल कोश्या किया है एंड टू इस पेस के लिए तो वान टू थ्री थार्ड में लेंगे श्लिपी स्टिप्ट तो यह देखिया हमारा राउंड बनकर रेडी हो गया तो यह बैक है देखिए यह स्लिप्स है यहां से स्लिप्स यह फ्रंट है यह फ्रंट यहां से फ्रंट आएगा एंड यह बैक है अब हम अपने नेश्ट रो बनाना स्टर्ट करेंगे यहां पिया यहां पहें ज्री चैन अब यह इस पेस है तू चैन इसमें लेंगे वान डबल य। यर। यह डबल कोशिय है इसके उपर जास डबल कोशिय बनाएंगे डबल कोशिया लेंगे यहाँ पर नेश्ट टू चैनी स्पेस में टू डबल कोशिया वान टू अब यह डबल कोशिया है डबल कोशिया लेंगे टू चैनी स्पेस वन डबल कोशिया टू डबल कोशिया एंड यह डबल कोशिया कूपर जस्ट डबल कोशिया लेंगे तो सेम राउन बना के पुरा complete करेंगे इसी पॉइंट तक आएंगे तोटल 120 हमारी बनकर रेडियो हुई है अगर एक या दो मीस हो रही है तो आप एड्जेस्ट कर लें थर्ड चैन से जोईन लेंगे वान टू थ्री फोर फाइव फाइव चैन इसकिप टू इस्टिच यह हमारी फर्स्ट इस्टिच है वान टू थर्ड में बनाएंगे डबल पोश्या तू चैन हमें इसकि पू स्टिच 1,2 थर्ड में बनाएंगे डबल पोश्या इसकिपमै टू चैन 1 औरडू तू टू डबल कोश्या छोड़ते भी तीसरी में बनाना है इसकि टू चैन की स्पेस्ट हमें पूरीत राउंड में बना के कंप्लीट करना है यह देखिया हमने टू चैन के प 120 डवल कोछिया हैं एक बार हाप काउंट जरूर कर लें अगर आपकी ज़ादा है तो आपको कम कर ले ना कहीं-कहीं बट आपकी 120 डवल कोछिया ही होनी चाहिए अब हमने टूचैनी स्पेस का राउंड कम्प्लीट किया उसके बाद हमें फिर से सेम राउंड बनाना है तो हमारी इस राउंड में भी नेश्ट राउंड जो बनाएंगे तो तो वन हंड्रेट ट्वंटी डबल कोश्या ही होनी चाहिए इस राउंड में भी सेम बनाएंगे सेम राउंड बनाना है हमें तो ऐसे ही काउंट करते हुए हमें 120 डबल कोश्या ही बनानी है इस राउंड में भी यह बना के पहले हम पूरा कम्प्लीट करेंगे कि यह देगे फ़र समने अपना राउंड कम्प्लीट किया टोटल वन हंड्रेट ट्वंटी डबल कोश्या है अब यहां से हमने ज्वाइन लिया कि स्लिप इश्टी से थर्ड चैन में कि ज्वाइन लेंगे यहां से अब हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा वन टू थ्री यह मारा वन डबल कोश्या है नेश्ट इस्टिच है जो डबल कोश्या टू क्या अब इसके पासवाल स्टिच में भी डबल कोश्य बनाएंगे तो वान टू थ्री चैन में काउंट करेंगे तो वान बबल कोश्या तो टू जैन अब हमें वन स्टिच रहय है यहां पर वन यहां पर इसकिप करना है नेस्ट में बनाना है सिंगल कोशिय ऑज वन एंड दो आजो इसके पास्वाल स्टिच बनाएंगे सिंगल कोशिय 3 double crochet 1 2 3 2 chain अब यहां पर हमें 1 skip करना है और नेश्ट में आएंगे 1 & 2 double crochet बनाएंगे 2 chain इसकीप 1 stitch तो जोई 1 double crochet इसको skip करेंगे नेश्ट में आएंगे double crochet लहेंगे 1 2 3 2 chain इसकीप 1 stitch जो इसके पास वाल इस्टिच है तो 2nd वाल इस्टिच में आएंगे इसकीप करना है नेश्ट में आएंगे सिंगल कोश्या फिर इसके पास वाल इस्टिच में सिंगल कोश्य बनाएंगे 2 chain इसकीप 1 इस्टिच नेश्ट डबल कोश्य वान 2 3 अब यहां पर हमारी इस्टिच थोड़ी जादा है वन तो यहां पर हम टू सिंगल कोश्या लेंगे पहले हम अब यहां पर वन इस्टिच जादा है तो ऐसे लेंगे यहां से तर्डेस्ट हो जाएगी अब लेंगे टू चैंड एंड देखिए अड्रेस्ट हो गई यहां पर एंड वान टू थ्री थर्ट चैंड से हमें कि सिलिप इस्टिच से ज्वाइन लेना है गएं वान टू थ्री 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 शैंड सेम इस्टिच में हमें लेना है एक डबल कोशिया फिर हमें यह सेकेंड इस्टीश है नेस्ट वाली स्टीश में लेना है डबल कोशिया तो यहां पर हमने 123 थ्री चैन भी काउंट करें तो 123 डबल कोशिया 4 एंड 5 सेम इस्टीश में लेना है 5 तो यहां पर हमारे हैं 5 डबल कोशिया 1 2 3 4 5 3 चैन अब यह जो टू सिंगल कोशिया है इनके बीच में हमें लेना है एक सिंगल कोशिया वान टू थ्री चैन लेना है वान टू थ्री चैन अब इन दोनों की बीच में लेंगे सिंगल कोशिया थ्री चैन अब सेम यहां पर भी हमें बनाना है वान टू थ्री डबल कोशिया अब बनाएंगे वन डबल कोशिया 2, same stitch में ही, 3, next, 4, and 5, same stitch में ही लेंगे, 5 double crochet, 3 chain, अब ये दो single crochet हैं, इनके बीच में हमें लेना है, 1 single crochet, 3 chain, फिर हमें यहाँ पे लेना है, 5 double crochet, तो same pattern हमें रिपीट करना है, यहाँ तक आएंगे, बनाते हुए पूरा, राउंड कम्प्लीट किया, 3 chain, 1, 2, 3, third chain से join लेंगे, slip stitch, 1, 2, 3, 3 chain, तो यह हमारा first double crochet है, अब इसके पासवाल stitch में, 2 double crochet and 3 double crochet, तो यह हमने 3 double crochet बनाए, 1, 2, 3, 4, 5, 5 chain, अब हम को जो यह third वाली double crochet इसी में बनाना है, double crochet 1, 2, और 3, जैसे बनेगा, 1 chain, अब हमें यह पूरा एरिया स्किप करना है, यहाँ पे आना है, इस वाला जो double crochet है, 1, 2, 3, 4, 5, तो यहाँ पे आएंगे, first वाली double crochet में, बनाएंगे 1 double crochet, उसके पास वाली stitch में 2, फिर एक बनाएंगे double crochet 3, तो हमने 3 double crochet बनाए, 1, 2, 3, 5 chain, अब जो थर्ड वाली crochet इसी में बनाना है, हमें double crochet 1, 2, and 3, 1 chain, फिर हमें यहाँ पे आना है, यह जो 5 double crochet डारेक्ट आना है, यहीं पे बनाना है, यह सेम repeat करते हुए में इस point तक आएंगे, तो round complete किया, one chain, अब यहाँ पे हमें, तो one, two, three, third chain से join लेना है, slip stitch से, अब slip stitch लेते हुए में, center में आना है, यहाँ पे आ गए, यह five chain space में आना है, यहाँ पे आ गए, one, two, three, three chain हमारा double crochet and one chain space के लिए, तो one, two, three, four chain, इसी में बार करना है, five chain space में, four chain, one double crochet, one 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 chain, one double crochet, टोटल हमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 टाइम डबल कोश्य बनाने हैं वन चैन लेते हुए वन चैन, अब यह जो इस्पेस है हमारा यहां पर वन चैन का यहां पर लेना है सिंगल कोश्य फिर हमें यहां पर वर्क करना है यह फाइब चैन इस्पेस है डबल कोश्य वन चैन, वन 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 डबल कोश्य वन चैन, तो हमें 6 टाइम वन डबल कोशिय बनाने हैं वन चैन लेते हुए देखे 1, 2, 3, 4, 5, 6 वन चैन अब यह वन चैनी स्पेस है यहाँ पर हमें लेना है सिंगल कोशिय सेम बनाते हुए अपना राउंड कम्पलीट करेंगे पर राउंड कम्पलीट किया बनाते हुए अब यहां पर वन चैन लिया हमने स्लिप इश्टिच से जॉइन लेंगे थोट चैन से तोट चैन से जॉइन लिया अब इस लिप इश्टिच लेते हैं वन चैन इस्पेस में आएंगे तरी चैन तरी चैन लिया अब सेम इस्टिच में हमें डबल कोश्य बनानी है यह एक डबल कोश्य बनाया तू चैन अब नेश्ट वन चैन इस्पेस में आएंगे जो यह स्पेस है यहां पर आएंगे डबल कोश्य लेंगे पर टू लूप से निकालेंगे तरी लूप एक साथ लेंगे है टू tiden ही यहां सेम बनाना यहां है डबल को सब लेगे राहत है डेश्ट वंचेन का कि डबल कॉस्च लेंगे वाड टू लूप से निकाल लेंगे तू लूप से लिखांगे बढ़र जबनदू बैनगत अब दो डबल जाह卖ा लेंगे सेम बनाइएंगे यहां पर वन डापने टू डापने डापने गई घ्याँट सेम अब हमें यहां पर भी बनाना है यहां पर बनाएंगे जो देखिए यहां पर हमने बनाए वान टू डबल क्रोशय गुरुप है वान टू थ्री फोर फाइट नेश्ट बनाएंगे यहां पर सेम बनाएंगे डारेक्ट हमें बनाना है टू चैन लेते हुए यहां पर टू चैन सेम बनाएंगे 1 टू तू चैन रोन डबल क्रोशय तू डबल क्रोश्य तू चैन वन डबल क्रोश्य त्री फोर फें टू चैनर करेंगे यहां फिलिग है डबल क्रोशियों तू डबल क्रोशियों थ्री लूप एक साथ निकालेंगे तू चैन फिर यहाँ पर हमें सेम बनाना है यह देखें यहाँ पर आएंगे सेम बनाएंगे तो सेम बनाते हो राउंड कंप्लीट करेंगे तुरी के राउंड कंप्लीट किया टू के वान् टू कर थी त्रट चैन से जॉइन लेंगे दो कि लिए गरशिचे cotton राउंड क्षटिह लेते हुए तू चैन फेस में स्फेस लिए यह अगये वान् टू थOOOO conspiracy हमारा ऑँकि करोशिया है एंद 23 थी ऐीडिटा रूंड सा आएंगे डबल क्रोशिय लेंगे 3 चैन यहां पर आएंगे टू चैनी स्पेस पर डबल क्रोशिय लेंगे थी चैन तू चैनी स्पेस डबल क्रोशिय हो तो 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 टल हमने 1 2 3 4 4 double crochet and 3 chain के group है यह तो 1 2 3 4 double crochet बनाया हमने अब यहां पर 3 chain लेते हैं 4 double crochet बनाया 3 chain अब देखें नेश्ट में आएंगे यहां पर double crochet लेंगे सेम यहां पर भी बनेगा 3 chain नेश्ट टू चैन इस्पेश डबल कोश्या है तब यहां पर भी देखें हमारे यहां से काउंट करेंगे तिया इस साइड भी हमारे 1234 है अब यहां से काउंट करेंगे तो 12344 डबर क्रोशिया है फिर 3 चैनल लेंगे कि नेश्ट में आएंगे यहां पर कि डबर कुशिया लेंगे तो अब यहां पर भी बनना स्टार्ट हो जाएका हमारा इस सेट ती सेम बनाना है बहुत इजी है फोड़ा सा ध्यान देना है बनाते हुए हमें राउंड को कंप्लीट करना है तो कि तो राउंड कंप्लीट किया थ्री चैनल अब यहां पर हमें वांड टू थ्री थर्ड चैनल से जोइन करना है जोएंगे हमें थ्री चैनल अब यह पर आएंगे थरी चैनल से इसमिन बनाएं गे वांग्य डबन कोर्श्य hy अब सिन में आएंगे ऑंडबल कोंश्या ऐनिक तो डबल कोंशीय पीच्री अभी डबल कोश्या इसके ज़िए ऑन पर बना ना है यसे से मना ना आते हूए कंटिने हो के मुप्लीट करेंगे यहीं तक आएंगे बनाते हुए कि देखिए हमने राउंड बनाके कम्प्लीट किया अगर आप न्यूबोन बेबी के लिए फ्रॉग बना रहे हैं आपको यहीं तक बनाना है यहीं तक रखनी है तो अभी हम वर्लांड इसका यहीं पैंट बनाएंगे तो यहां से हमें से रिपीट करना है यह देखिए यह जो रो है यहां से हमें रिपीट करना है रो यहां से वान 2 3 4 5 यह 5 रोह हमें फिर से repeat करनी है जåब बनाना है यहां से भी तो यह बना के पहले हमें complete करना है तो कैसे बनाना है यह तो मैं लोडि को बता चुकी हूँ यह पूरा same pattern अभी हम फिर से यहां पर बना पर पुरा कम्प्लीट करेंगे पहले तेदे के फ्रेंड ने सेम प्रेटरन बनाते हुए प्रेंड क्या एंड लाश्ट में हमने यह जिए डवल क्रोशिय की रो है यह यह वह एम ने राउन बनाके कंप्लेट एज जो साइज है वन यह बिदे तक का साइज है अगर आपको यहीं टू इयर बेभी के लिए बनानी है तो टू प्लाइवूल का यूज करना है और सेम भूक नंबर लेंगे 3.0 mm आपका टू इयर बेभी का साइज पर्फिक्ट साइज बनकर रेडी हो जाएगा पर टू इयर बेभी को बनाने के लिए प्राइज को आपको सेम प्रेटर्न फिट ब्यूटिफूल लग रहा है और स्पेस इतने हैं कि आपकी बटन इसली हो जाएगी तो फ्रेंट्स ब्यूट पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्स्राइब कीजिएगा वीडियो को फैमिल और फ्रेंड के साथ से जरूर कीजिएगा और कमेंट करक यह जरूर बताएगा कि उरी बना यह ब्यूटिफुल प्रॉका को कैसी लगी तो चलिए मिलते हैं अपने नेस्ट वीडियो में और भी ब्यूटिफुल डिजाइन के साथ